हेलो स्टूडेंट्स, अगर आप क्लास 11th में हैं तो क्लास 11th का एग्जाम का डेट झारखंड एकेडमिक काउंसिल की तरफ से जारी कर दिया गया। 27, 28, 29 फरवरी 2024 को एग्जाम है। तो वैसे स्टूडेंट को मैं जानकारी दे दूं कि एडमिट कार्ड कब से आएगा। बहुत सारे सवाल है, एडमिट कार्ड कब से आएगा, प्रैक्टिकल एग्जाम कब से कब तक होगा, क्या रूल्स होगा, कैसे हम लेकर जाएंगे, एडमिट कार्ड कैसे रिसीव करें, क्या एडमिट कार्ड खुद से डाउनलोड कर सकते हैं या स्कूल, स्कूल या कॉलेज से ही लेना होगा। तो चलिए इन सारे सवालों का जवाब हम लोग इस वीडियो में ढूंढते हैं और बहुत अच्छे से समझाते हैं एडमिट कार्ड के बारे में। तो सबसे पहले मैं आपको जवाब दे दूं कि एडमिट कार्ड जारी हो चुका है। एडमिट कार्ड 15 फरवरी से ही जारी होना था, तो एडमिट कार्ड आपका जारी हो चुका है। आप अपने एडमिट कार्ड को रिसीव कर सकते हैं। एडमिट कार्ड 15 फरवरी 2024 से ही जारी कर दिया गया। जो छात्र 11वीं बोर्ड की परीक्षा में शामिल हो रहे हैं वे जैक आधिकारिक वेबसाइट या झारखंड झारनेट डॉट कॉम से अपना एडमिट कार्ड अपने विद्यालय के प्रिंसिपल के आईडी और पासवर्ड से लॉगिन करके डाउनलोड कर सकेंगे। ध्यान ये रखना है, आप लोग खुद ट्राई मत करना, ज़्यादातर स्कूल के प्रिंसिपल ही डाउनलोड करके प्रिंट करके फिर आपको देंगे। ज़्यादातर स्कूल के प्रिंसिपल ही अपने, चूँकि प्रिंसिपल अपना आईडी नहीं ना देगा, आईडी देगा तो लोग इतना बदमाश बदमाश बच्चा के हैक कर लेगा उसका आईडी और पासवर्ड, इसलिए आईडी और पासवर्ड प्रिंसिपल आपको नहीं बताएंगे। तो आप ज़्यादातर स्कूलों में, ज़्यादातर कॉलेजों कॉलेज में ऐसा मामला होगा कि प्रिंसिपल खुद अपने आईडी से लॉगिन करके सारा प्रिंट कर लेंगे और फिर आपको देंगे। इसका मतलब है एडमिट कार्ड आप खुद प्रिंट नहीं कर सकते हैं, आपको जनरली स्कूल से ही या कॉलेज से मिलेगा, ठीक है, क्योंकि प्रिंसिपल सबको आईडी देते नहीं ना जाएंगे, एक से बदमाश बच्चा आईडी दे देंगे, कुछ जाके उल्टा पल्टा कर देगा, इसलिए प्रिंसिपल आईडी आपको नहीं देंगे, प्रिंसिपल खुद प्रिंट करेंगे और आपको कॉलेज जाके स्कूल जाके रिसीव करना पड़ेगा। तो डाउनलोड को करने का कोशिश ना करें, क्योंकि बिना प्रिंसिपल के आईडी के आप नहीं डाउनलोड कर सकते हैं। स्टूडेंट आईडी से डाउनलोड नहीं होता है, प्रिंसिपल आईडी चाहिए, और प्रिंसिपल आपको आईडी नहीं देंगे, प्रिंसिपल आपको बोलेंगे हम डाउनलोड करके खुद से प्रिंट करके दे देंगे। कोई दिक्कत है तो याद रखिएगा इस चीज़ को। और यहाँ लिखा है जो परीक्षा बोल रहा है, परीक्षा कब है, 11th की परीक्षा 27 फरवरी से 29 फरवरी की तक आयोजित की जाएगी, जो दोपहर 2 बजे से शुरू कर शाम 5:15 तक चलेगी। कोई दिक्कत है? 2 बजे से 5:15 और सुबह में भी चलेगा 10 बजे से, सबका अपना अपना रूटीन है। कैसे कर सकेंगे डाउनलोड, तो आपको ये करना नहीं, इसलिए स्टेप नहीं समझना, लेकिन फिर भी जान के रखिए कि शायद आपके प्रिंसिपल को कभी दिक्कत हो। सबसे पहला स्टेप में विजिट करना है ऑफिशियल वेबसाइट झारनेट पर। दूसरा स्टेप करना है क्लिक करना है, click on the link of the JAC 11th admit card. तीसरा step enter the school principal ID and password वहाँ डाल दीजिए, जैसे फील्ड में भरिएगा और क्लिक हो जाएगा। उसके बाद सबमिट कर दीजिए, सबमिट बटन में क्लिक कीजिएगा तो बोलता है the admit card will be display on the screen, सारा एडमिट कार्ड आपको डिस्प्ले होने लगेगा। और take a print out of the admit card, फिर आप एडमिट कार्ड का प्रिंट आउट ले लीजिए। इतना काम, ये काम प्रिंसिपल का है। वैसे अगर आप नहीं होता है तो आप भी जान के रखिए। अब देखिए सर इंपॉर्टेंट अपडेट क्या है परीक्षा से संबंधित, तो ध्यान दीजिएगा। इंपॉर्टेंट अपडेट में क्या है, सबसे पहले बोला है कि 11th की परीक्षा जो है वो पंद्रह फरवरी परीक्षा के लिए जो एडमिट कार्ड है वो 15 फरवरी 2024 को जारी कर दिया गया है।
जैक ग्यारहवीं की परीक्षा 27 फरवरी से 29 फरवरी तक ली जाएगी, यहाँ तक ठीक है। परीक्षा ओएमआर सीट पर होगी। परीक्षा किस पर होगी? ओएमआर सीट पर। परीक्षा में प्रत्येक विषय के लिए 40 ऑब्जेक्टिव अंक पूछे जाएंगे। अच्छा, क्या नेगेटिव मार्किंग होगा? नेगेटिव मार्किंग होगा क्या? चलिए पढ़ते हैं। बोलता है इसके लिए कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं। परीक्षा में संपूर्ण सिलेबस से प्रश्न पूछे जाएंगे और छात्रों को उत्तीर्ण होने के लिए, पास होने के लिए पांच विषय में से चार विषय में उत्तीर्ण होना होगा। इसका मतलब है, फिर से समझिएगा, अगर कोई स्टूडेंट पांच सब्जेक्ट रखा है ना, तो पांच सब्जेक्ट का एग्जाम देता है और उसमें चार में केवल पास होता है, एक में फेल भी हो जाता है तो भी वो पास माना जाएगा। बहुत इंपॉर्टेंट बात हम बता रहे हैं कि अगर पांच सब्जेक्ट का की परीक्षा देता है और चार में ही पास होता है, एक में फेल भी हो जाता है तो भी उसे पास माना जाएगा। लेकिन अगर एक से ज़्यादा में फेल होता है तो फेल हो जाएगा। देखिए 11th का जो प्रायोगिक प्रैक्टिकल एग्जाम और इंटरनल असेसमेंट जो एग्जाम है वो 5 मार्च से 20 मार्च तक लिया जाएगा। 11th का जो प्रैक्टिकल एग्जाम है और जो इंटरनल असेसमेंट है, आंतरिक मूल्यांकन एक परीक्षा और जो प्रैक्टिकल परीक्षा है वो 5 मार्च से 20 मार्च तक ली जाएगी और ये विद्यालय में ही लिया जाएगा। आपका स्कूल जहाँ होगा या कॉलेज जहाँ होगा वहीं पे ये प्रैक्टिकल परीक्षा ली जाएगी। तो एक दिन का प्रैक्टिकल परीक्षा, एक दिन जाना है और प्रैक्टिकल देके आ जाना है। तो एक दिन के लिए सिर्फ प्रैक्टिकल एग्जाम आपको देना है, याद रखिएगा। और एडमिट कार्ड में जो इंस्ट्रक्शन फॉलो किए गए हैं उस इंस्ट्रक्शन को जरूर पढ़ेंगे। एडमिट कार्ड ओरिजिनल वाला लेके जाएंगे, फोटोकॉपी लेके नहीं जाएंगे और ब्लू और ब्लैक पेन लेकर जाएंगे अपने एग्जामिनेशन में। बाकी किसी भी पेन को अलाउ नहीं किया जाएगा। Black ball pen, ball pen मतलब थोड़ा गाढ़ा चलने वाला, क्योंकि ओएमआर भरने में आपको दिक्कत ना हो। और ओएमआर में जो बॉक्स होता है उस बॉक्स को अच्छे से भरना है, जैसे पूरा बॉक्स को अच्छे से भरना है, कहीं भी गैप नहीं होना चाहिए। इसलिए जितना मोटा चलने वाला पेन मिले, देखिए मेरे पास तो जितना मोटा चलने वाला पेन मिले उतना ही बेहतर है। इसको एकदम पूरा फिल करना है, बाहर भी नहीं आना चाहिए और पूरा भरना है, याद रखना, एकदम पूरा तरीके से भर देना है, कोई भी चीज़ छोड़ना नहीं है। ये बॉक्स है, देखिए इस तरह से पूरा भरना है, कहीं कोई दिक्कत है तो इस बात को ध्यान रखना, पूरा का पूरा फिल कर देना है। तो ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट नोटिस था, आप इसको देखिए और फिर से इसके वेबसाइट पे भी जाके इसको चेक कर सकते हैं। मैं फिर से रिपीट कर दूं कि जो इंटरनल एग्जाम होगा, जो प्रैक्टिकल परीक्षा होगी, वो 5 मार्च से 20 मार्च तक होगी। 40 अंकों का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछा जाएगा। ओएमआर सीट में आपकी परीक्षा होगी। ओएमआर सीट का मतलब है बॉक्स बना के मिलेगा, जैसे आप टेस्ट हमारे यहाँ देते हैं वैसे मिलेगा। और परीक्षा कब से कब तक आयोजित होगी ये पता है, परीक्षा का डेट शीट पता है और तैयारी में लगे रहिए। और हम लोग अपने चैनल के ऊपर पूरा एमसीक्यू का प्रिपरेशन भी करवा रहे हैं ताकि आप लोगों को दिक्कत ना हो। तो ये इंपॉर्टेंट नोटिस है, आप इसको जरूर देखें और अपने दोस्तों को शेयर करें। Thank you.